हमारी सरकार तोड़ी और अपनी सरकार बना दी चलिए बाज अप्पा की सरकार बन गई कुछ अच्छा करके दिखाते तो कम से कम कुछ फायदा होता आपका लेकिन मुझे खुद ताजब हुआ आज मैं अपने नोट पर रही थी यहां आने के लिए भाशन देने के लिए तो मैं पर रही थी कि कितनी बेरोजगारी है कि शिक्षा के कोई संस्थान नहीं खोले महंगाई कितनी बढ़ गई है और मुझे ताजब हुआ यह पढ़के कि तीन सालों में इन्होंने मात्रे 21 सरकारी नोकरी दी है 18 सालों में इन्होंने 22,000 घोशनाई की अगर 22,000 नोकरियां ही दिलवा देते तो कुछ फायदा होता है इनका लेकिन उन्होंने कुछ नहीं किया जितनी घोशनाई की उनमें से एक प्रतिशन शायद पूरी होंगी तो सच्चाई आपके सामने है यह जबलपुर शहर है आप सब जानते है देश प्रदेश चलाने के लिए देखिए एक विजन चाहिए होता है एक नजरिया होना चाहिए